Friends welcome to this new lesson जो आज का हमारा लेसन है उसमें हम देखेंगे कि भारत में एजुकेशन का डेवलपमेंट कैसे हुआ मतलब ब्रिटिशर्स के टाइम से, ठीक है? तो development of education in India Bhagat education ठीक है? तो देखो, पहले क्या था आपका कि इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी आपको पता है कैसे आई थी तो वो कैसे आई थी? एज ए ट्रेडर आई थी, खाली वो तो बिजनेस करने आई थी, लेकिन बाद में आपको पता है कि वो ट्रेडर से कैसे रूलर्स बन गए, ठीक है? Mainly after 1764 battle of Buxar. तो फिर उन्होंने धीरे धीरे जो एजुकेशन का डेवलपमेंट शुरू कर शुरू किया। लेकिन जो शुरुआत में क्या था कि इतना डेवलपमेंट नहीं था और जो भी डेवलपमेंट था वो इंडिविजुअल लेवल पे ही था। जैसे कि 1781 में वॉरेन हेस्टिंग्स ने, वॉरेन हेस्टिंग्स जो कि पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल थे, उन्होंने क्या करा, कलकत्ता मदरसा बनाया और इसमें क्या था कि मुस्लिम लॉज वो सिखाए जाते थे और दूसरे रिलेटेड सब्जेक्ट्स जो थे वो सिखाए जाते थे। 1791 में इसी तरह से संस्कृत कॉलेज बना, जिसको बनाया बनारस में with the efforts of Jonathan Duncan, ठीक। उसके बाद लॉर्ड लॉर्ड वेलेस्ली ने, लॉर्ड वेलेस्ली जिन जो सब्सिडरी अलायंस भी जो लाए थे 1800 में फोर्ट विलियम कॉलेज बनाया। किस लिए बनाया? Education of civilian officers of the company, ठीक। तो ये सब जब हो गया, ये सब जब हो गया तो जो कुछ एनलाइटेंड इंडियंस थे, जो एजुकेटेड इंडियंस थे कि वो फॉरेन से पढ़ के आए हो, यहाँ पे ही जिन्होंने पढ़ाई की हो, जो एनलाइटेंड इंडियंस थे और जो मिशनरी थी, मिशनरी मतलब समझते हो आप, 1813 में क्रिश्चियन मिशनरीज को इंडिया में अलाउड कर दिया गया था। तो उन दोनों ने डिमांड रखी कि गवर्नमेंट को एफर्ट डालने चाहिए, ये तो इंडिविजुअल लेवल पे थे, गवर्नमेंट को ही एफर्ट डालने चाहिए कि वो जो है एजुकेशन को बढ़ा बढ़ावा मिले, किसको, वेस्टर्न एजुकेशन को। अब ये दोनों जो थे, इन दोनों के जो व्यूज़ थे वो अलग-अलग थे। इंडियंस क्या सोचते थे कि अगर वेस्टर्न एजुकेशन को बढ़ावा मिलेगा तो जो कंट्री की सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल जो वीकनेस है वो हट जाएगी, ठीक है। उसके बाद जो मिशनरीज थी वो क्या सोचती थी कि अगर इंडियंस जो है वो वेस्टर्न एजुकेशन अगर सीखेंगे तो उनका क्या होगा, क्रिश्चियनिटी पे जो फेथ होगा वो बढ़ेगा और हमारे रिलीजन के लिए अच्छा है, हमारे रिलीजन का जो एक प्रोग्रेस होगा वो ज़्यादा होगा, ठीक। तो आपको पता होगा जब चार्टर एक्ट ऑफ 1813 आया था तो उसमें एक प्रावधान था, उसमें एक प्रोविज़न था कि एक लाख रुपए कंपनी खर्च करेगी किसके लिए, इंडियंस की एजुकेशन के लिए। लेकिन खैर वो एक लाख रुपए 1823 तक नहीं दिए गए। क्यों? क्योंकि कैसे वो खर्चा करेंगे एक लाख रुपए। आज भी गवर्नमेंट में आप देखते हो कि बहुत से फंड होते हैं ना जो वो ऐसे कैसे पड़े रहते हैं और लैप्स हो जाते हैं। रीज़न यही होता है कि उसमें स्पेंड कैसे करें उसका एक रोड मैप तैयार नहीं होता, ठीक। तो ये सब था कि एक लाख रुपए था। अब ध्यान रखना, जब जब एजुकेशन को बढ़ावा देने की बात शुरू हुई गवर्नमेंट के द्वारा तो उस टाइम एक डिस्प्यूट था, एंग्लो ओरिएंटल डिस्प्यूट। अब एंग्लिसिस्ट क्या होते हैं? एंग्लिसिस्ट एंड ओरिएंटलिस्ट।
ओरिएंटलिस्ट क्या होते हैं? देखो ये भी ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेटर्स ही हैं इस कंटेक्स्ट में, लेकिन ये क्या है, इंडियन एजुकेशन, ये इन्होंने एशिया की स्टडी की है और ये इंडियन एजुकेशन में बहुत बिलीव रखते हैं। एंग्लिसिस्ट जो है जो वेस्टर्न एजुकेशन में बिलीव रखते हैं वो। तो ओरिएंटलिस्ट में ये इनका ही जो ग्रुप था ओरिएंटलिस्ट, मतलब जो एशियन स्टडीज़ वाले हैं, इनमें ही एक डिस्प्यूट था कि वेस्टर्न एजुकेशन दी जाए या जो ट्रेडिशनल एजुकेशन है इंडियन एजुकेशन वो दी जाए। तो ये था एक, तो ये इनमें डिस्प्यूट था। और एंग्लिसिस्ट में भी डिस्प्यूट ये था कि जो what would be the language of education, vernacular रखोगे या इंग्लिश रखोगे। तो ये जब डिस्प्यूट थे एंग्लो ओरिएंटल डिस्प्यूट, तो उस टाइम फिर क्या हुआ कि जो एक आपके थे लॉर्ड मैकाले, लॉर्ड मैकाले, तो लॉर्ड मैकाले जो थे ये थे जो फर्स्ट लॉ कमीशन थी ना इंडिया की, चार्टर एक्ट ऑफ 1833 आया था। तो जो था ये वाला जो एक्ट आया था इसमें प्रोविजन था लॉ कमीशन का। लॉ कमीशन के जो पहले चेयरमैन थे वो लॉर्ड मैकाले थे। तो लॉर्ड मैकाले ने जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया और उन्होंने बताया कि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उसको अपने जो लिमिटेड रिसोर्स हैं, क्योंकि उनके पास लिमिटेड रिसोर्स हैं, तो वो सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में ही पढ़ाने के लिए होने चाहिए, ठीक है। तो ये उनका डिसाइड हुआ। और एक जो है डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी जो है लॉर्ड मैकाले ने दी। तो उस उसमें क्या था कि हम जो पूरे देश को नहीं पढ़ाएंगे, हम क्या करेंगे, कुछ थोड़े लोगों को पढ़ा देंगे और वो आगे जाके दूसरों को पढ़ा देंगे। समझ गए आप? कुछ हम कुछ थोड़े लोगों को पढ़ाएंगे और वो दूसरे लोगों को पढ़ाएंगे। हम लोगों ने ठेका नहीं लिया मास को पढ़ाने का, मतलब बहुत से लोगों को पढ़ाने का। अभी जो डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी थी, एक्चुअली आप देखो कि जो ये पूरा एजुकेशन का एजेंडा था, इसमें ब्रिटिशर्स के अपने मोटिव बहुत ज़्यादा थे। वो लोग चाहते थे, क्योंकि इंडिया बहुत बड़ी कंट्री थी, ईस्ट इंडिया कंपनी का जो रूल था वो आप देखो कहाँ तक हो गया था, साउथ, फिर इधर आपका अफगानिस्तान और इधर पूरा इंडिया तो उन्होंने कवर कर लिया था, ठीक है। अब जब इंडिया उन्होंने कवर कर लिया था तो उन लोगों को एजुकेटेड इंडियंस के बिना रूल करना पॉसिबल ही नहीं था। तो वो लोग ये एम था कि हम लोग क्या करेंगे, कुछ इंडियंस को पढ़ा देंगे और जो हमारी आगे जाके रूल करने में मदद करेंगे, जो हमारे एज ए सर्वेंट काम करेंगे, ठीक है। तो बहुत से लोग तो ये भी बोलते हैं, अभी जैसे न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है, तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो आई है, जो इसके पहले जो पॉलिसी थी उसके बारे में लोग कहते थे, अब ये तो आएगी इसका पता लगेगा, पर पहले लोग बोलते थे कि जो अभी इंडियन एजुकेशन सिस्टम है वो अभी भी लॉर्ड मैकाले का जो सिस्टम था बाबू बनाने का, अभी भी वही सिस्टम है, ठीक है। तो ये बाबू सोना वाला बाबू नहीं है, ये बाबू मतलब क्लर्क वाला बाबू है। तो ये वो लोग बोलते थे कि जो ये एजुकेशन सिस्टम है अभी भी बाबू बनाने वाला ही है। तो एजुकेशन का रियल मीनिंग होना चाहिए कि हमारी क्रिएटिव थिंकिंग बढ़े, तो वो लोग ऐसे क्रिटिसाइज़ करते थे, ठीक। तो देखो उसके बाद जो आया चार, ये जो है मास की जितनी चली थोड़ा फेल हो गई, इतने रिजल्ट इसके इतने अच्छे नहीं आए। तो इसके बाद जो आया चार्ल्स वुड्स डिस्पैच 1854 में, इन द टाइम ऑफ जब कौन थे आपके, लॉर्ड डलहौजी, ठीक। तो उन, इसको जो है Magna Carta of Indian education कहा जाता है। फर्स्ट डिटेल प्रपोजल था development of education in India के लिए। तो इन्होंने क्या बोला कि वर्नैकुलर प्राइमरी स्कूल्स होने चाहिए। वर्नैकुलर मतलब इंडियन लैंग्वेजेस में, कहाँ पे, विलेजेस में। हाई स्कूल और होने चाहिए और कॉलेज होने चाहिए डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, और यूनिवर्सिटी होनी चाहिए कहाँ पे, प्रेसिडेंसी टाउन्स में। प्रेसिडेंसी टाउन्स मतलब जो कलकत्ता, मद्रास और बॉम्बे में, ठीक। उसके बाद इन्होंने वोमेन एजुकेशन को भी स्ट्रेस दिया, वोकेशनल एजुकेशन को भी स्ट्रेस दिया। वोकेशनल मतलब जो अभी भी, हाँ, अभी जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी में भी इसकी बात कही गई है, मतलब जो, जो रोज़गार दे, जो ऐसे बुक एजुकेशन ना दे के कोई आपको स्किल सिखा दिया जाए, ठीक है। तो यूनिवर्सिटी बनी, ध्यान रखना 1857, इस ईयर को ध्यान रखना क्योंकि तीन यूनिवर्सिटी बनी थी, कलकत्ता में, बॉम्बे में, मद्रास में। कब? अठारह सौ सत्तावन में, ठीक है। और उसके बाद जो डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन था वो सारे प्रोविंसेस में बना। तो मैं आप समझता हूँ प्रोविंसेस समझते होगे, जो ब्रिटिश इंडिया था ना आपका, वो जैसे अभी हमारे मध्य इंडिया में स्टेट्स है ना, तो वहाँ पे क्या है, ब्रिटिश प्रोविंसेस थे एक तो, और एक थी आपकी प्रिंसली स्टेट, ठीक है। तो ये इस तरह से डिविजन्स थे इंडिया के, ठीक। उसके बाद देखो 1840 से अठारह सौ अट्ठावन के बीच में जो वोमेन एजुकेशन में कुछ इम्प्रूवमेंट हुई। तो इम्प्रूवमेंट क्या हुई कि बहुत गर्ल्स स्कूल की संख्या बढ़ी, लेकिन फिर भी बहुत कम थी, ठीक है। तो इसमें लिखा हुआ है आपका कि बेथुने स्कूल बना कल कोलकाता में, और डंकन अलग है 1791 वाला, ये बेथुने स्कूल अलग है, 1849 में बना, J D, J E D Bethune ने बनाया, ठीक है। और ये काउंसिल ऑफ एजुकेशन के प्रेसिडेंट भी थे। इसी टाइम पे आपका जो आईआईटी रुड़की है, इंजीनियरिंग कॉलेज 1847 रुड़की में बना, और एक एग्रीकल्चरल इंस्टीट्यूट बना बिहार में, ठीक, ये ध्यान रखना है। अब देखो, क्योंकि चार्ल्स वुड्स डिस्पैच में प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशन की इतनी बात नहीं की गई थी, तो हंटर एजुकेशन कमीशन आया लॉर्ड रिपन के टाइम में। लॉर्ड रिपन के टाइम में ये क्वेश्चन दिया जाता है कि हंटर एजुकेशन, हंटर कमीशन किससे रिलेटेड था, तो एजुकेशन से रिलेटेड था। कई बार ये भी पूछ लेते हैं ऑप्शन में college education, primary secondary education और इस तरह से ऑप्शन देते हैं, तो आप ध्यान रखना it was just for primary and secondary education.
कब आया था? 82 83 में आया था। कौन थे गवर्नर जनरल? लॉर्ड रिपन थे, ठीक है, तो ध्यान रखना। तो 1882 में गवर्नमेंट ने हंटर कमीशन बनाई, जिसको बताना था कि 1854 में जो वुड डिस्पैच आया, जो रिफॉर्म्स लिए गए एजुकेशन में, उसने कैसा काम किया। तो हंटर कमीशन ने अपना जो रिव्यू था वो प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशन तक ही रखा, ठीक है। और उन्होंने ये बताया, फिर स्ट्रेस किया इस बात पे कि जो प्राइमरी एजुकेशन है वो वर्नेकुलर लैंग्वेज में दिया जाना चाहिए, ठीक। उसके बाद एक आया लॉर्ड कर्जन, लॉर्ड कर्जन, तो इनके टाइम में यूनिवर्सिटी एक्ट आया। अब इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट क्यों आया? देखो, क्योंकि दोनों, दोनों कौन, इंडियंस भी और अंग्रेज भी मानते थे कि क्वालिटी ऑफ एजुकेशन डिप्राइव हो गई है। और दूसरी बात, एक बहुत बड़ा रीज़न ये था कि जो यूनिवर्सिटी थी ना वो घर हो गई थी। किसका घर हो गई थी? रिवोल्यूशनरीज का। अच्छे अच्छे रिवोल्यूशनरीज यहाँ से निकल रहे थे, ठीक है, जिनके दिमाग में क्रांति थी। तो इसीलिए क्या हुआ, इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट आया। इसने क्या करा, मेनली जो दूसरी चीज़ें करी ना वो तो करी, पर इसका मेन मकसद ये लॉर्ड कर्जन के टाइम में आया, यूनिवर्सिटीज़ पे प्रतिबंध, एक कंट्रोल बढ़ाना, मतलब आपका क्या क्या पढ़ा रहे हो क्या नहीं पढ़ा रहे हो वो सब ब्रिटिश गवर्नमेंट डिसाइड करेगी, ठीक है। तो 1902 में कमीशन बनी, उसमें रेले थॉमस रेले जो चेयरमैन थे, ठीक है, और उसका उनका काम ये था कि काम ये था स्टेटस ऑफ यूनिवर्सिटी बताना, सजेशन बताना कि वो उनका कॉन्स्टिट्यूशन कैसा हो, ठीक है। ये हुआ। प्राइमरी सेकेंडरी एजुकेशन इसमें नहीं था, और इसके बेसिस पे एक इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट आया 1904 में। मतलब ध्यान रखना, थॉमस रेले के जो रिकमेंडेशन थी उसकी बेसिस पे यूनिवर्सिटी एक्ट बढ़ा। तो इसमें देखो मेन मैं बता रहा हूँ ना आपको कि यही था कि लॉर्ड कर्जन ने गवर्नमेंट कंट्रोल बढ़ा दिया, मेन इसका प्रोविजन यही था। कुछ इसमें यह भी था कि रिसर्च को और स्टडी को बढ़ावा दिया जाएगा यूनिवर्सिटीज़ में, ठीक है। नेशनलिस्ट ने इसको बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया, ये कहा गया कि ये इम्पीरियलिज्म जो है उसको री इन्फोर्स, मतलब और ज़्यादा बढ़ाने की जो हुकूमत है, जो कंट्रोल है बढ़ाने के लिए एक, एक खाली टूल है। और उन्होंने एक्ट को नेशनल सेंटिमेंट्स के लिए बहुत ही बुरा बताया। गोपाल कृष्ण गोखले ने ओपनली क्रिटिसाइज़ किया कि एक्ट जो है वो आपको और एजुकेशन को और पीछे खींचेगा, क्योंकि एजुकेशन में कहा जाता है कि क्रिएटिविटी बढ़े, कंट्रोल कम हो। अभी न्यू एजुकेशन पॉलिसी में आपको पता है कि यही दिया गया है ऑटोनॉमी। तो आप अभी जैसे कॉलेजेस होते हैं तो कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ के अंडर होते हैं। 2030 तक नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में कहा गया है कि कॉलेजेस को ऑटोनॉमी मिल जाएगी, मतलब यूनिवर्सिटीज़ के अंडर नहीं होगा, ठीक है। ये बात उस टाइम भी कही गई थी, ठीक है। अब देखो ये गवर्नमेंट प्रपोजल आया एजुकेशन 1913 में, तो ये क्यों आया, इसकी क्या ज़रूरत पड़ी? प्रिंसली स्टेट, बड़ौदा में एक प्रिंसली स्टेट थी, उसने क्या करा 1906 में कंपलसरी प्राइमरी एजुकेशन पूरे स्टेट में लागू कर दिया। इसका मतलब उसने मासेस को पढ़ाने की कोशिश की, तो जो दूसरे लीडर्स थे, स्पेशली गोपाल कृष्ण गोखले, उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट को भी ऐसे पूरे देश को पढ़ाने की ज़िम्मेदारी उठानी चाहिए। अंग्रेज़ों ने क्या करा, जो पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी को तो ऐसे मना कर दिया उन्होंने कि हम लोग ऐसे पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं उठा सकते, लेकिन उन्होंने जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट थी, प्रोविंसेस गवर्नमेंट जो थी, उनको ऐसा कहा गया कि आप लोग एफर्ट्स लें जिससे कि एलिमेंट्री एजुकेशन दिया जाए। अब देखो आप कितने साल बाद जो है एजुकेशन, जो आपका राइट टू एजुकेशन एक्ट आया, आरटीई, ठीक है, तो ये उस टाइम से चल रहा है। ठीक, सेडलर कमीशन आई, सेडलर यूनिवर्सिटी कमीशन सत्रह उन्नीस सौ सत्रह उन्नीस में, ठीक है, उसने क्या बोला, government form the commission under the chairmanship of vice chancellor of university M E Sadler. तो इनका मेन टास्क क्या था कि जो कलकत्ता यूनिवर्सिटी में जो प्रॉब्लम चल रही हैं, ये भी वही रिवोल्यूशनरी से रिलेटेड है। तो जो कलकत्ता यूनिवर्सिटी में जो प्रॉब्लम है वो ये गवर्नमेंट को कैसे उसको प्रॉब्लम को टैकल करना है वो बताए। तो एक्चुअली ये कलकत्ता यूनिवर्सिटी के लिए सिर्फ नहीं था, जो दूसरी थी यूनिवर्सिटी उनके लिए भी ये लागू किया गया बाद में। तो कमीशन ने एक इन डेप्थ स्टडी करी और उसने बताया कि अगर यूनिवर्सिटी को एजुकेशन इम्प्रूव करना है तो सेकेंडरी एजुकेशन जो है सबसे पहले वो इम्प्रूव किया जाना चाहिए। ठीक है, 1916 से 1921 के बीच में सात नई यूनिवर्सिटी बनी। पहले तो खाली कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास में ही थी, मैसूर, अलीगढ़, ढाका, पटना, बनारस, यहाँ पे नई यूनिवर्सिटी बनी। 1920 में गवर्नमेंट ने सेडलर कमीशन की रिकमेंडेशन को इम्प्लीमेंट करने के लिए कहा। अब देखो ये 1920 आप समझ रहे हो क्या है, क्योंकि उन्नीस सौ नाइनटीन एटीन में मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स आए थे। तो मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म में क्या किया गया था कि जो प्रोविंसेस, जैसे अभी है ना हमारे स्टेट सब्जेक्ट और यूनियन सब्जेक्ट, तो मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स में प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स अलग कर दिए गए थे और जो फेडरल सेंट्रल सब्जेक्ट्स थे वो अलग कर दिए गए थे। तो ये उसी के तहत 1920 में गवर्नमेंट ने प्रोविंसेस को कहा कि आप जो है वो उस इन सब चीज़ों को इम्प्लीमेंट करें। ठीक है, उसके बाद आई हर्टोग कमेटी उन्नीस में। अब इसने क्या कहा कि जो ये क्वालिटी ऑफ एजुकेशन जो ख़राब हो रही है उसके लिए क्या कहा कि खाली जो डिजर्विंग स्टूडेंट्स हैं उनको ही हाई स्कूल भेजना चाहिए। हाई स्कूल मतलब इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ, और जो एवरेज स्टूडेंट्स हैं उनको एट्थ के बाद नाइन्थ और टेंथ उनको पढ़ने नहीं देना चाहिए और एट्थ के बाद ही उनको वोकेशनल एजुकेशन की तरफ डाइवर्ट कर देना चाहिए। ये हर्टोग कमेटी की रिपोर्ट थी उन्नीस सौ उनतीस में। ठीक है, अब देखो हमने इतना कुछ पढ़ा, हम अब पढ़ लेते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस ने क्या किया।
तो ध्यान रखना, एक वर्धा स्कीम आई थी उन्नीस सौ सैंतीस में, आप खाली ये टाइम भी ध्यान रख लोगे तो बहुत है। तो उसमें क्या है, उन्होंने वर्धा महाराष्ट्र में है, तो इस तरह से एक जाकिर हुसैन उसके चेयरमैन थे। तो उन्होंने क्या रिकमेंडेशन दी कि first seven year of education should be free and compulsory and it should given in the mother tongue. पहले सात साल फ्री होने चाहिए और मदर टंग में दिया जाना चाहिए एजुकेशन। सेकंड से लेके तो क्लास सेवन तक जो मीडियम होना चाहिए वो हिंदी होना चाहिए। वर्नेकुलर लैंग्वेज अलग है, ध्यान रखना, हिंदी अलग है, ठीक है। हिंदी हर जगह इंडिया में लैंग्वेज नहीं थी उस टाइम। सेवेंथ के बाद ही जो एजुकेशन का मीडियम होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, इंग्लिश। उसके बाद जो वर्ल्ड वॉर टू आ गया और कांग्रेस गवर्नमेंट ने रिज़ाइन कर दिया, तो वो लोग गवर्नमेंट पे इतना प्रेशर नहीं बना पाए कि ये सब इम्प्लीमेंट हो, ठीक है। उसके बाद आई सार्जेंट कमीशन 1944 में, तो उसने क्या क्या कहा कि जो प्री प्राइमरी और एलिमेंट्री एजुकेशन है ये सब वही रिपीटेशंस हैं, फिर भी हम एक बार पढ़ लेते हैं उसको कि प्री प्राइमरी और एलिमेंट्री एजुकेशन है जो चिल्ड्रन का है थ्री, उसको थ्री टू सिक्स ईयर में प्री प्राइमरी एजुकेशन देना चाहिए। उसके बाद जो है आपका छः से ग्यारह साल के बच्चों को फ्री, फ्री एजुकेशन देना चाहिए, ये बताया, ठीक है। और आपका फिर उसके बाद में जो है ग्यारह से सत्रह साल का जो है उनको सिलेक्टेड स्टूडेंट्स को जो है आपका हायर एजुकेशन देना चाहिए। मतलब वही जो हम रिपीटेशन पढ़ते हैं, वही जो पॉइंट्स पहले पढ़े वही हैं, ठीक है। तो एकेडमिक एजुकेशन, उन्होंने कहा कि हायर एजुकेशन को एकेडमिक और टेक्निकल वोकेशनल एजुकेशन में डिवाइड कर देना चाहिए। तो अभी हमने जितना पढ़ा ना उसका एक फटाफट से हम एक रिवीजन करेंगे। तो रिवीजन देखो, सबसे पहले आपका क्या था, सबसे पहले मैंने आपको बताया कि ये सब जब 1813 का एक्ट आया उसमें एक लाख का प्रावधान था। तो पहले तो देखो क्या था कि आपके जो ये मद कलकत्ता मदरसा था, किसने बनाया था, वॉरेन हेस्टिंग्स ने। इंडिविजुअल लेवल पे एफर्ट चलते थे, मतलब कब, एटीन्थ सेंचुरी के एंड में, ठीक है, 1770 और इसके आसपास। एक आपका डंकन कॉलेज बना, कहाँ पे बना भाई डंकन, जोनाथन डंकन ने संस्कृत कॉलेज बनाया बनारस में, कलकत्ता मदरसा बनाया वॉरेन हेस्टिंग्स ने, ठीक। उसके बाद क्या हुआ आपका, कलकत्ता और मद्रास यहाँ लिख देते हैं। उसके बाद आपका क्या हुआ कि 1813 में ये एक्ट आया, तो आपकी कौन सी कंट्रोवर्सी हुई, एंग्लो ओरिएंटल कंट्रोवर्सी हुई। फिर आपका लॉर्ड मैकाले आए, तो लॉर्ड मैकाले ने कहा कि रिसोर्स जो हैं वो लिमिटेड हैं और इसलिए आप इंग्लिश में ही पढ़ा दो और खाली कुछ को ही पढ़ाओ, मतलब ये लिमिट डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी ये आ गई। उसके बाद आया वुड्स डिस्पैच, तो वुड्स डिस्पैच किसके लिए आया था? ये जो पहले जो एजुकेशन जो सिस्टम अप्लाई किया गया था मैकाले के टाइम, उसको रिव्यू करने। तो इन्होंने तीन चीज़ें जो बोली, तो तीन चीज़ें जिन्होंने मेन मेन क्या बोली कि आपके जो विलेज लेवल हैं वहाँ तो वर्नेकुलर दे दो, फिर आपका डिस्ट्रिक्ट्स में जो है कॉलेज बनाओ और हाई स्कूल बनाओ, ये कहा, और प्रेसिडेंसी टाउन्स में यूनिवर्सिटी बनाओ। तो इन्हीं के बेसिस पे 1857 में तीन यूनिवर्सिटी बनी, कलकत्ता, बॉम्बे एंड मद्रास। ठीक है, ये हो गया। उसके बाद वुड्स के बाद क्या आया आपका? हंटर। हंटर कमीशन कब आई? 1882 83 में आई। इसका जो स्कोप था वो प्राइमरी एंड सेकेंडरी एजुकेशन तक लिमिटेड था। इसने कहा कि जो प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशन है वो वर्नेकुलर लैंग्वेज में दिया जाना चाहिए। लॉर्ड रिपन के टाइम I. उसके बाद आए कर्जन महाशय। तो कर्जन ने तो क्या किया, यूनिवर्सिटी एक्ट आया। किसके ध्यान रखना, कर्जन ने एक कमीशन अपॉइंट करी थॉमस रेले के टाइम, रेले उसके चेयरमैन थे। इनकी एडवाइस के बेसिस पे यूनिवर्सिटी एक्ट आया 1904 में, जिसमें कि क्या हुआ, यूनिवर्सिटी पे कंट्रोल बढ़ा दिया गया। थोड़ा बहुत रिसर्च की बात की गई, लेकिन मेन उसका एम यही था कि कंट्रोल बढ़ाना है। ठीक है, उसके बाद क्या हुआ कि बड़ौदा में, मैंने आपको बताया था, बड़ौदा में 1906 के अराउंड जो रूलर थे उन्होंने क्या करा, मासेस के लिए फ्री एजुकेशन कर दिया। गवर्नमेंट पे दबाव बढ़ा। गवर्नमेंट ने एक अपनी एजुकेशन पॉलिसी लगाई 1913 में। उसने जो एक बताया, तो उसने क्या कहा कि हम लोग मासेस की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले सकते, हमारे पास इतने रिसोर्स नहीं है। लेकिन उसने प्रोविंसेस को कहा कि आप लोग एफर्ट्स लगाएं कि जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग एजुकेटेड हों, फ्री। और प्रोविंसेस में उन्होंने कहा कि फ्री और जो गवर फ्री एजुकेशन, एलिमेंट्री एजुकेशन दिया जाए। फिर आपकी क्या आई, फिर आपकी आई सैडलर कमीशन। सैडलर कमीशन आई 1917 1919 के अराउंड। सैडलर ने क्या कहा कि अगर यूनिवर्सिटी एजुकेशन को इम्प्रूव करना है तो सेकेंडरी एजुकेशन पे ध्यान देना चाहिए। और इसी दौरान 1920 के अराउंड सेवन नई यूनिवर्सिटी भी बनी, मैसूर में, पंजाब में, इस तरह से। उसके बाद आपकी क्या आई, उसके बाद आपकी आई हर्टोग कमी, हर्टोग कमेटी। हर्टोग कमेटी ने उन्नीस सौ उनतीस में आई, तो इसने क्या बोला कि हर हर बच्चे को, हर स्टूडेंट को हायर एजुकेशन देने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग एट्थ तक तो एलिमेंट्री एजुकेशन सबको दो, उसके बाद जो स्टूडेंट डिजर्विंग है उसको आप पढ़ाओ और उस जो डिजर्विंग है उसको आप आगे पढ़ाओ, जो नहीं डिजर्विंग है उसको आप वोकेशनल एजुकेशन की तरफ डाइवर्ट कर दो। तो ये किसने कहा था? हार्टोग कमीशन ने, हार्टोग कमेटी ने कहा। उसके बाद 1937 में वर्धा स्कीम ऑफ एजुकेशन, तो वर्धा स्कीम ऑफ एजुकेशन में क्या कहा गया कि आप पहले तो जो एलिमेंट्री एजुकेशन है वो तो आप फ्री में दो, उसके बाद वर्नेकुलर लैंग्वेज में दो, फिर आपका जो सेकंड से सेवेंथ तक आप हिंदी में पढ़ाओ और उसके बाद सेवेंथ के बाद इंग्लिश में पढ़ाओ, ठीक है। लेकिन ये इम्प्लीमेंट नहीं हो पाई थी। 1937 में तो कांग्रेस ने भी रिज़ाइन कर दिया था और उसके बाद वर्ल्ड वॉर सेकंड भी आ गई थी, ठीक है। उसके बाद जो आखिरी में हमने पढ़ा था सर्जेंट कमीशन, तो आप बस ये ध्यान रख लो कि सर्जेंट कमीशन इंडिपेंडेंस से जस्ट पहले एजुकेशन से रिलेटेड एक कमीशन बनी थी जिसका नाम था सर्जेंट कमीशन, बस और कुछ ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। तो ये हमारा एजुकेशन हो गया। एक बार फिर से फटाफट देखते हैं, सिर्फ नाम नाम देखेंगे। तो पहले अंग्रेज़ों ने कोई एजुकेशन पे ध्यान नहीं दिया। 1770 के अराउंड आपके लॉर्ड जो विलियम वॉरेन हेस्टिंग्स थे, कलकत्ता मदरसा बनाया, डंकन कॉलेज संस्कृत बनारस में बना with the help of Jonathan Duncan. फिर 1813 में एक प्रावधान आया, लोगों ने प्रेशर बनाया कि आप एजुकेशन को बढ़ावा दें, जो भारतीयों ने भी बोला और जो मिशनरीज थी उन्होंने भी बोला। इसी तरह इसीलिए 1813 में जो है एक लाख का जो प्रावधान आया कि एक लाख रुपए देना है तो वो कैसे खर्च करेंगे, उससे रिलेटेड एंग्लिसिस्ट में और ओरिएंटलिस्ट में एक कंट्रोवर्सी हो गई, जिसको दूर किया लॉर्ड मेकाले ने। मेकाले ने बोला इंग्लिश में पढ़ाओ, कुछ लोगों को पढ़ाओ। इसको रिव्यू करने के लिए 1854 में आया वुड्स डिस्पैच। वुड्स ने क्या बोला, विलेज में वर्नेकुलर, डिस्ट्रिक्ट में कॉलेज बनाओ, हाई स्कूल बनाओ, प्रेसिडेंसी में यूनिवर्सिटी बनाओ। अठारह सौ सत्तावन में तीन यूनिवर्सिटी बनी, कलकत्ता, मद्रास, बॉम्बे। उसके बाद जो आया आपका अठारह सौ चौपन के बाद, अठारह सौ चौपन के बाद आया आपका रेले जो यूनिवर्सिटी एक्ट आया 1904 में। तो सॉरी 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 उसके पहले आपका हंटर कमीशन आया था 1882 में, 89 में, जिसका मेन एम था primary and secondary education. After that Lord Curzon के टाइम में एक रेले कमीशन बनी। रेले कमीशन के जो पॉइंट्स दिए उसने, उसके बेसिस पे यूनिवर्सिटी एक्ट आया 1904 में। 1904 में जो यूनिवर्सिटी एक्ट आया उसमें गवर्नमेंट का जो कंट्रोल था यूनिवर्सिटी पे वो बढ़ा दिया गया, ठीक है। उसके बाद 1906 में बड़ौदा में जो प्रिंसली स्टेट थी वहाँ के जो राजा थे उन्होंने मासिस के लिए फ्री एजुकेशन, मतलब जो बड़ौदा प्रिंसली स्टेट थी उनके लोगों के लिए फ्री एजुकेशन किया। तो गवर्नमेंट ने 1913 में जो उनकी भी एक कमेटी बैठी, उन्होंने बोला कि हम लोग रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले सकते, पर उन्होंने प्रोविंसेस को कहा कि आप लोग जो है ऐसी प्रोविजंस लगाएं जिससे एलिमेंट्री एजुकेशन बढ़े। फिर आई आपकी सेडलर कमीशन, ठीक है। सेडलर कमीशन ने भी रिपोर्ट दी आपकी और उसके उसी टाइम जो है और दूसरी भी यूनिवर्सिटी बनी, ठीक। फिर सेडलर के बाद हमने पढ़ा हर्टोग कमेटी। तो हर्टोग ने क्या बोला आपका, हार्टोग कमीशन ने क्या बोला कि खाली आप कुछ बच्चों को पढ़ाएँ जो डिजर्विंग है, बाकी को एट्थ के बाद वोकेशनल एजुकेशन की तरफ घुमा दें। ठीक, उसके बाद जो इंडियन नेशनल कांग्रेस की वर्धा कमेटी बैठी, इसके चेयरमैन का नाम ध्यान रखना जाकिर हुसैन थे। और इन्होंने क्या बोला कि पहले सेकंड तक तो आप वर्नाकुलर में पढ़ाओ, फिर सेकंड से सेवन तक हिंदी में पढ़ाओ, और हिंदी के बाद जो है आपका सेवन्थ के बाद ही वो इंग्लिश एजुकेशन शुरू होना चाहिए। फिर आखिरी में हमने सर्जेंट कमीशन पढ़ी, तो सर्जेंट कमीशन में मैंने आपको यही बताया, बस नाम ध्यान रख लो कि आखिरी में क्योंकि ऑर्डर पूछ लेते हैं, तो ये सर्जेंट कमीशन आखिरी में बिल्कुल 44 में बनी थी, 1944 में, और ये जो इसका जो मेन एम था, वो जो मेन पर्पस था वो एजुकेशन के बारे में जो बताया इसने, ठीक है, बस ये ध्यान रख लो। तो अगर आप एक एनालिसिस करोगे तो आप देखोगे कि अंग्रेज़ों ने क्या, इनका जो मेन मोटो था वो अपनी पॉलिटिकल अथॉरिटी स्ट्रेंथन करना था, एजुकेशन देना नहीं था। ट्रेडिशनल जो सिस्टम था इंडियन लर्निंग का वो डिक्लाइन हो गया। रीज़न उसका क्या था कि उन्होंने कहीं जगह क्या कर दिया, जॉब के लिए इंग्लिश कंपलसरी कर दी। तो जॉब के लिए इंग्लिश कंपलसरी कर दी तो traditional system of Indian education decline हो गया। मास एजुकेशन पे उन्होंने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया। इलिटरेसी रेट 90 परसेंट के अराउंड था, ठीक है, 1911-21 में। फ्री एजुकेशन नहीं था, तो फ्री एजुकेशन ना होने के कारण एक एक डिवाइडेशन हो गई रिच और पुअर की, क्योंकि खाली कुछ ही जो लोग थे वो ही एजुकेशन ले पाए, बाकी नहीं ले पाए। साइंटिफिक और टेक्निकल एजुकेशन को बहुत नेग्लेक्ट किया गया। मेडिकल कॉलेज तो अंग्रेज़ों के टाइम दो या तीन मेडिकल कॉलेज बने और सिर्फ एक या दो इंजीनियरिंग कॉलेज थे, जैसे कि एक पूसा बिहार में मैंने बताया था आपको एग्रीकल्चर वाला, और रुड़की में जो आईआईटी रुड़की है आज का वो बताया था, ठीक है। तो ये इस तरह से ही एनालिसिस था। Thank you so much friend, please आपका फीडबैक दें। Thank you.